Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं the best laptop around the fifty thousand for video editing. अगर आप लोग भी video editing के लिए एक अच्छा Laptop अराउंड फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो को ध्यान से सुनना। मैं वन मंथ के यूज़ के बाद इस Laptop का रिव्यू आपके लिए बना रहा हूँ। तो अगर आप लोग video editing करते हैं, फॉर your vlogging करते हैं, या फिर आप लोग यूट्यूब के लिए वीडियोस बनाते हैं, किसी भी तरह की आप लोग वीडियोस बनाते हैं यूट्यूब के लिए, या फिर आप लोग ट्रैवलिंग करते हैं, उसके लिए आप लोगों को एक अच्छा Laptop चाहिए कि जब भी आप कहीं घूमने जाएं तो आप अपनी तो आप अपने व्लॉग को अपलोड कर सकें, तो उसके लिए ये Laptop बेस्ट रहने वाला है, ठीक है। एक तो इसका साइज़ बहुत ही अच्छा है और इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो भी मैं आपको अच्छे से बताऊंगा पूरी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोग अपना ऑफिस का काम करना चाहते हैं, आप लोग एम एस ऑफिस यूज़ करते हैं, आप लोग ऑनलाइन आप लोग ऑनलाइन मीटिंग्स अटेंड करते हैं, online teaching करते हैं, उसके लिए भी ये Laptop बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मैंने पूरे वन मंथ के लिए इसे यूज़ किया है। जो कुछ भी मैंने आपको बताया है ये सारा काम मैंने इसमें यूज़ कर कर देखा है, तो बहुत ही अच्छी इसकी परफॉर्मेंस रही है, ठीक है। बट एक बार मैं आप लोगों को अभी इसके बारे में और बता देता हूँ कि जो लोग, ठीक है, जो लोग यहाँ पर हैवी गेमिंग करते हैं या फिर हैवी वीडियो आप लोग एडिटिंग करते हैं, लाइक जैसे कि कुछ आप लोग प्रोफेशनल काम करना चाहते हैं video editing में, ठीक है ना, फिल्मिंग जैसे होती है, आप लोगों ने बहुत सारे इफेक्ट्स ऐड करने होते हैं, तो आप लोग कोई ऐसा ग्राफिक्स के साथ रिलेटेड, एनिमेशन के साथ रिलेटेड ऐसा अगर आप लोग कुछ काम करते हैं तो आपको अपना बजट इंक्रीज़ करना होगा। तो आप लोगों को सेवेंटी, सिक्सटी और सेवेंटी प्लस में आप लोगों को कोई अच्छा Laptop मिलेगा। ये Laptop बेसिक यूज़ के लिए अगर आप लोग एक सिंपल यूट्यूबर हैं तो आपके लिए ये बेस्ट रहने वाला है, ठीक है। तो जो हमारे यूज़ के लिए ये है, इसमें मिनिमम स्पेसिफिकेशन अगर आप लोग एक अच्छा Laptop चाहते हैं फॉर the video editing, उसमें मिनिमम स्पेसिफिकेशन क्या होनी चाहिए वो आपके लिए क्या है कि हमें मिनिमम यहाँ पर चाहिए होगा आई फाइव प्रोसेसर टेंथ जनरेशन या फिर इससे ऊपर, ठीक है। फिर या फिर हम इसके अलावा यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं ryzen 5 का 5000 सीरीज़ या इससे ऊपर, ठीक है। रैम हमें मिनिमम एट जी बी चाहिए या इससे ऊपर। और याद रखिएगा, ये बात का आप लोगों ने ख्याल रखना है कि रैम एक्सपेंडेबल होनी चाहिए। तो मैंने सबसे पहले यही चेक किया था, इसकी रैम एक्सपेंडेबल है, ठीक है। और आप लोगों को एस एस डी चाहिए, तो एस एस डी के साथ आपकी स्पीड अच्छी होगी जब आप लोगों ने video editing करनी है। तो video editing के लिए आपका प्रोसेसर, रैम और एस एस डी, सिर्फ इन्हीं का मेन काम होता है। तो आप लोगों को एस एस डी चाहिए, मिनिमम पाँच सौ बारह होनी चाहिए। इससे ऊपर आप लोग अगर जितना आप लोग ऊपर चाहेंगे उतना आप लोगों का बजट फिर इंक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है।
तो तो ग्राफिक्स इनमें अच्छे होते हैं क्योंकि इनमें सभी में इंटीग्रेटेड आप लोगों को ग्राफिक्स मिलेंगे फिफ्टी थाउजेंड की रेंज, उसी से आपका वीडियो एडिटिंग का काम हो जाएगा। क्योंकि वीडियो एडिटिंग के लिए ग्राफिक्स की ज़रूरत हमें बिल्कुल नहीं होती, हमें ज़रूरत होती है अच्छे प्रोसेसर की, ठीक है। तो सो हमारा ये जो है laptop, so this is the HP Pavilion series का 14 है ये Laptop, ठीक है। तो इसमें जो हमारी स्पेसिफिकेशन है वो सबसे पहले इसमें होगा आपके पास Ryzen five fifty five hundred U processor, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा कि मैंने राइजन को क्यों चूज़ किया है, और साथ में आप लोगों को ए एम डी रेडियन के ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे जो कि काफ़ी अच्छे हैं। तो हमें इसे साथ में ऑन कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को साथ में ही जानकारी हो जाएगी कि इसमें ये आ, कितने टाइम में आ, स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये हमने अभी इसको स्टार्ट किया है, तो इसका आ, तो इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी है, तो इसका स्टार्टिंग टाइम भी बहुत ही लो रहेगा, ठीक है। बहुत ही जल्दी ये स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको स्पेसिफिकेशन बताता हूँ, तो उतने में ये स्टार्ट भी हो गया। तो आपके पास एट जी बी की रैम रहने वाली है, ठीक है। इसमें हमें एट जी बी रैम, पाँच सौ बारह की S S D, N V M E S S D है, एन वी एम ई, ठीक है। और हमें ए एम डी के रेडियन के ग्राफिक्स है यहाँ पर दिए गए, तो काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन है। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो ryzen 5 का प्रोसेसर है, this is the hexa core processor, जिसकी के मैक्सिमम हमें स्पीड यहाँ पर मिल जाती है 4.0 गीगाहर्ट्ज़ की, ठीक है। तो ये फुली Metallic Body है, तो एक प्रीमियम एंड फुली मेटेलिक इसका है लुक, ठीक है। और इसका कीबोर्ड जो है वो आप लोगों को बैकलिट मिल जाएगा, यहाँ से ऑन हो जाएगा। इसमें टू मोड्स मिलते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप इसको लो पर भी कर सकते हैं, यहाँ से ऑफ हो जाएगा। तो ये इसका बैकलिट कीबोर्ड है। तो फुली Metallic Body है, तो इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी अच्छी है लगी, ठीक है। तो इसीलिए हमने इसको सेलेक्ट किया है। This is the HP Pavilion series के जितने भी Laptop होंगे वो आपको ऐसी ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ मिलेंगी। विंडोज़ ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, एम एस ऑफिस भी आप लोगों को ऑलरेडी इंस्टॉल्ड यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। तो आप लोगों का अगर ऑफिस का काम है तो वो सब कुछ अच्छे से हो जाएगा, क्लियर है, ठीक है। तो अब इसके अलावा इसमें क्या बात है, तो हमने 4K एडिटिंग मैंने इसमें वन मंथ के लिए यूज़ की है। अगर आप लोगों ने मेरे व्लॉग्स को अच्छे से देखा होगा तो वो सभी वीडियोस को हमने इसी में ही यहाँ पर एडिट किया है और इसी में ही अपलोड किया है, ठीक है। तो 4K video editing अच्छे से हो जाती है, ठीक है। तो 4K में ये यहाँ पर एडिटिंग हो जाती है और प्ले भी हो जाती है 4K video. जो इसकी डिस्प्ले है वो स्पेशली मैंने 14 इंच की डिस्प्ले को चूज़ किया है, क्योंकि जब आप लोग कहीं पर भी घूमने जाते हैं तो आपको एक छोटा Slim Laptop चाहिए जिसमें कि आपका अच्छा काम हो जाए, ताकि आप लोगों को वहाँ पर इस लैपटॉप को संभालना वहाँ पर इजी रहे, ठीक है ना, कैरी करना इजी रहे। तो इसीलिए मैंने Metallic Body एंड 14 इंच की डिस्प्ले चूज़ की है। This is the IPS display, full HD है, ठीक है, और एंटी ग्लेयर भी है ये। तो मतलब हर एक छोटी-छोटी चीज़ का मैंने यहाँ पर ख्याल रखा था, तो ये स्पेसिफिकेशन हमें बहुत ही अच्छी इसमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो वीडियोस के लिए यहाँ पर एडिटिंग के लिए मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए। मैं इसमें फिल्मोरा यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो फिल्मोरा में अच्छे, क्योंकि जो ये जो सॉफ्टवेयर है फिल्मोरा, ये ज़्यादा हैवी नहीं है, ठीक है। तो ठीक है, सॉफ्टवेयर इसमें अच्छी वीडियो एडिटिंग हो जाती है। अगर आप कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहें, मे बी इसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप इसकी रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं, तो ये भी है हमारे पास, ठीक है। तो इसकी कैमरा क्वालिटी भी अच्छी है, ठीक है। मैं एक बार इसके कैमरा में एक आपके लिए वीडियो क्लिप छोटा सा रिकॉर्ड कर दूंगा। अगर आप लोग इसको ऑनलाइन क्लासेस के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आपको इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी, ठीक है।
तो वीडियो क्वालिटी इसके कैमरे की अच्छी है। तो ये जो आवाज़ आप लोग सुन रहे हैं ये इंटरनल माइक के साथ ही रिकॉर्ड हुई है, तो आपको अच्छी क्वालिटी के बारे में आइडिया हो गया होगा, ठीक है।
तो इसके अलावा इसमें आप लोगों को मिल जाएगा वाईफाई 6, ठीक है, और ब्लूटूथ भी आपको इसमें मिल जाएगा 5.2, ठीक है। तो इसकी हमें कोई भी प्रॉब्लम है नहीं। और इसमें जो इसका साउंड है वो भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो हम कोई यहाँ पर साउंड में आप लोगों को प्ले कर कर दिखा देता हूँ। तो इसकी साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। तो ये इसकी साउंड क्वालिटी है, आप लोग सुन सकते हैं, ठीक है। क्लियर साउंड है, काफ़ी अच्छी साउंड, साउंड सिस्टम है, ठीक है। तो इसके स्पीकर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे नीचे देखने को। सो, इसके अलावा जो इसकी सबसे अच्छी बात मुझे एक और है यहाँ पर लगी कि इसका जो टच पैड है वो काफ़ी हमें बड़े साइज़ में है दिया गया, तो आपको यूज़ करने में बहुत ही अच्छी यहाँ पर एक फीलिंग आती है, ठीक है। तो कोई भी प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं फेस होती, तो इसलिए this is also a very very good option, ठीक है। और इसके अलावा जो इसके अंदर जो हमें ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं वो भी हम एक बार अच्छे से यहाँ पर चेक कर लेते हैं, ठीक है, कि हमें इसके अंदर कौन से ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। तो हमें यहाँ पर ग्राफिक्स में टोटल 4.2 जीबी की जीपीयू मेमोरी मिल जाती है, क्योंकि ये रेडियॉन के ग्राफिक्स हैं, और साथ में जीपीयू की जो है यहाँ पर डेडिकेटेड है 512 की और बाकी की है 3.7 जीबी की, और बाकी ये आपकी यहाँ पर यहाँ पर जो आप कह सकते हैं कि एसएसडी में हमें four seventy seven G B की यहाँ पर हार्ड डिस्क है, फोर सेवेंटी सेवन जी बी की हमें यहाँ पर एसएसडी में स्पेस मिल जाती है। और रैम में हमें सेवन पॉइंट थ्री जी बी जो है वो यूज़ कर रहा है ये, ठीक है। तो यहाँ पर टू स्लॉट्स हैं रैम के, तो इसका मतलब एक्सपेंड की जा सकती है। और सीपीयू के आप लोग परफॉर्मेंस यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इसकी पूरी की पूरी परफॉर्मेंस है, क्लियर है, ठीक है। और, और इसके अलावा इसमें जो कुछ प्रॉब्लम्स हैं वो भी मैं अब आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि अ, सब कुछ अच्छा तो बिल्कुल नहीं होता किसी भी चीज़ में। तो सबसे जो मुझे एक बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर फील हो रही है वो तो ये है कि 512 की एसएसडी है, ठीक है। अगर आप लोग ध्यान से यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे कि 512 की एसएसडी में से आपकी जो अबाउट हंड्रेड जी बी के अराउंड तो आपकी विंडोज़ और आपके सॉफ्टवेयर के साथ ही हो जाएगी कवर। तो आपको अपना डाटा स्टोर करने के लिए जो है वो यहाँ पर अलग से या तो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क बाय करनी होगी, या फिर आपको अपना बजट इंक्रीज कर कर यहाँ पर एसएसडी को यहाँ पर एक्सपेंड करवाना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर आपको अपनी 512 की जगह पर वन टी बी या फिर टू टी बी, जितना भी आपका बजट हो उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को ज़्यादा स्टोरेज की अगर ज़रूरत है तो आपको ये बाद में एक्सपेंड ज़रूर करनी होगी। बट सबसे अच्छा ऑप्शन यही है कि आप लोग एक्सटर्नल हार्ड डिस्क को बाय कर लें। टू टी बी की आ जाती है फाइव थाउजेंड के करीब, वो आपकी अच्छे से इसके साथ यूज़ हो सकती है। और सेकंड प्रॉब्लम जो इसमें है कि इसके जो फैंस हैं, ठीक है, वो मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ। जो इसके फैंस हैं वो यहाँ पर हैं, तो जब कभी इसके फैंस ऑन होते हैं तो यहाँ से हवा ऊपर को आती है, ठीक है ना, डिस्प्ले की तरफ, तो, तो फिर उसका साउंड आता है। तो वो साउंड थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि हमें यहाँ पर इरिटेट करता है, मतलब ज़्यादा है नहीं बट फिर भी थोड़ा सा साउंड होता है वो, ठीक है। तो वो एक छोटी सी प्रॉब्लम है इसमें। और, और इसके अलावा इसकी जो बॉडी है वो पूरी की पूरी मेटेलिक है, तो अगर आप लोग विंटर्स में इसे छुएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा ठंडा होता है, ठीक है। तो अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम फील होती है तो ये भी एक छोटी सी प्रॉब्लम हो सकती है इसमें, ठीक है। तो बाकी ओवरऑल फिफ्टी थाउजेंड के around this is the best one. And अगर आप लोग इसी में आई फाइव प्रोसेसर का वेरिएंट ख़रीदना चाहते हैं तो उसका प्राइस आपको ये जो है इससे आपको सेवन थाउजेंड या फिर एट थाउजेंड ऊपर मिलेगा, ठीक है। तो ryzen 5 भी बहुत अच्छा प्रोसेसर है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। एंड I five से अच्छा क्या है कि ये हमें हेक्सा कोर प्रोसेसर मिलता है और आई फाइव जो इसी में आता है वो हमें मिल रहा था यहाँ पर क्वाड कोर, ठीक है। और इसमें रेडियन के ग्राफिक्स की जो मेमोरी मैंने आपको अभी दिखाई यहाँ पर वो भी फोर जी बी तक आती है, ठीक है। तो उसमें हमें मिल रहे थे graphics that is the Intel के कि यहाँ पर इरिस के ग्राफिक्स मिल रहे थे, ठीक है। तो आई थिंक के रेडियन और जो यहाँ पर AMD का प्रोसेसर है ये भी बहुत ही अच्छा काम करता है, ठीक है। तो अगर आपका बजट फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड है so this is the best option. Fifty thousand के अराउंड इसके अलावा आपके पास ऑप्शन बच जाते हैं that is of the Acer Aspire five, जो कि आपको इंटेल आई फाइव में मिल जाएगा, या फिर एम एस आई का मॉडर्न, अ, फोर्टीन, उसका भी प्राइस आपको इसी के अराउंड मिल जाएगा। उसमें भी दोनों ही वेरिएंट आते हैं, राइजन में भी आता है और आई फाइव में भी आता है, ठीक है। So this is the review. अगर आप लोगों को मॉडर्न जो फोर्टीन है एम एस आई का और ये जो हमारा है लैपटॉप, इन दोनों में इन दोनों में कंपैरिजन को देखना है तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना, तो मैं वो आपके लिए अलग से बनाऊंगा। Thanks for watching this video.